नमस्कार भक्तों, हर हर महादेव, गाय को रोटी देते समय भूल कर भी ना करें, ये गलतिया, वरना हो जाओगे बरबाद जीहा, यदि आप गाय की रोटी खिलाते समय ये गलतिया करते हैं, तो ये 33 करोर देवी देवताओं के अपमान के समान है, आप लोग रोज गाय को र नादान और भक्ती का एक पवित्र कार्य माना जाता है, हिंदू धर्म में गायों को पवित्रदा और देविय कृपा के प्रतीक के रूप में, पूजा जाता है, ऐसा माना जाता है, कि नियमित रूप से गाय को रोटी देने से आपके घर की सभी बाधाओं को दूर करने मे मदद मिलती है और दैविय आशिरवाद प्राप्त होता है मगर शायद आप ये बात नहीं जानते हैं कि गाय को रोटी देते समय अगर आप इन गलतियों को कर देते हैं तो आप जीवन में कंगाली को नियोता दे रहे हैं जी हाँ आपको बता दें कुछ विशेश तिथियों और दिनों में गाय को रोटी देना बहुत लाभकारी माना जाता है इसमें से अमावस्या पूर्णिमा तिथी को विशेश माना जाता है और गुरुवार के दिन गाय को रोटी देना एक शुब काम माना जाता है हाला कि आप जब भी गाय को रोटी देते हैं आपको इसके कुछ नियमों का पालन करना चाहिए और किसी भी गलती से बचना चाहिए जिससे इस पवित्र अनुष्ठान का पूर्ण फल मिल सके ऐसा माना जाता है कि यदि आप गाय की रोटी खिलाते समय कुछ गलतियां करते हैं तो ये 33 करोड़ देवी देवताओं के अपमान के समान है आईये जाने गाय को रोटी खिलाते समय आपको किन गलतियों से बचना चाहिए मगर इस से पहले आपको ये जानना बहुत ही जरूरी है कि गाय को रोटी खिलाने का आखिर क्या महत्व है तो मित्रों आपको बता दें गाय को रोटी खिलाना केबल एक धार्मिक कार्य नहीं है बलकि ये देवताओं की पूजा के समान एक कार्य है यदि आप नियमित रूप से गाय को रोटी अर्पित करते हैं तो कई दोशों से मुक्ती मिलने के साथ आपकी मनोकामनाओं की पूर्ती भी होती है इस पवित्र अनुष्ठान से आपके जीवन में भगवान कृष्ण समेट समेट देवी देवताओं का आशिरवाद बना रहता है तो सबसे पहली गलती की बात करें मित्रों तो सबसे पहली गलती है कि गाय को रोटी देते समय जोतिश की बातों को नजर अंदास करना जीहा जोतिश के अनुसार आप भले ही नियमित रूप से गाय को रोटी नहीं खिला पा रहे हैं, लेकिन आपको किसी शुभ दिन और अफसर पर पहली रोटी गाय के लिए जरूर निकालनी चाहिए, मान्यता है कि राहुकाल के दौरान गाय को रोटी नहीं खिलानी चाहिए, इससे जगह नुकसान हो सकते हैं, गाय में 33 करोर देवी देवता है, और यदि आप गाय का किसी भी रूप में अपमान करते हैं, तो ये इश्वर का अपमान होता है, किसी भी पूर्निमा और अमावस्या तिथी पर गाय को रोटी जरूर देने की सलाह दी जाती है, अब दूसरी आपकी सबसे बड़ी गलती है, गाय को बासी रोटी खिलान हैं, तो ये भी देवी देवताओं का अपमान. करने जैसा है, हमेशा ध्यान रखें की रोटी ताजी बनी और साफ होनी चाहिए, जो सम्मान और पवित्रता का प्रतीक है, आपको इस बात का भी ध्यान देने की जरूरत है, कि आप कभी भी गाय को अपनी या किसी और की करना चाहिए और इसे साफ और स्वच्छ वातावर्ण में तयार किया जाना चाहिए, गाय के लिए तूटी हुई या दूशित रोटी का उप्योग करने से बचें, क्योंकि इससे आपको नकाराक्मक फल मिल सकते हैं, वन ही तीसरी आपकी गलित है, गाय को रोटी खिलाते स गाय का सम्मान ना करना जी हा, गाय को रोटी देने के समय सम्मान और श्रद्धा की भावना बनाए रखना अत्यंत महत्वपूर्ण है, जब आप गाय के लिए रोटी तयार करें या उसे खिलाएं, तो आपको अपनी भावनाओं में गाय के प्रती पूर्ण सम्मान और गाय के पास ले जाते समय भी आपको सम्मान जनक रवया अपनाना चाहिए, रोटी को गाय के पास ले जाकर आप उसे श्रद्धा पूर्वक नमन करें और रोटी उसे सम्मान पूर्वक खिलाएं, यह महत्वपूर्ण है कि आप गाय को दूर से रोटी न फेंकें, बलकि उसे नस्दीक से, धीरे-धीरे और सौमिता के साथ रोटी खिलाएंग, अब बात करने अगली सबसे बड़ी आपकी गलती के बारे में तो मित्रों गो है, अगर आप गाय को रोटी देते समय किसी भी स्थान पर रोटी रख द के पास नफेंकें, इसे हमेशा सम्मान से ही देना चाहिए, रोटी को जल्दबाजी में नफेंकें और नहीं किसी भी स्थान पर रखें, इसके बजाएं, इसे श्रधा पूर्वक गाय के सामने धीरे से रखकर या सीधे खिलाकर अर्पित करें, भेंट की विधी में सम्मान और देखभाल दिखाई देनी ज़रूरी है, तो मित्रों अगर आप इन गलतियों को नहीं करते हैं, और गाय को सही तरीके से रोटी खिलाते हैं, तो आपको जीवन में धनवान बनने से कोई नहीं रोख सकता है, क्योंकि मित्रों ये सच है कि गाय माता को एक रोटी सुभा खिलाने से बहुत फल मिलता है इससे सभी देवी देवता आपसे खुश रहते हैं आपका कोई ग्रह कितना भी कमजोर क्यों ना हो आपका जीवन में कुछ नहीं बिगड सकता है तो अगर आप अब तक गाय को रोटी नहीं खिला पार हैं तो आज से ही खिलाना शुरू करें धन्यवाद हर हर महादे